Hey guys, welcome to Knotty Stitches. आज की इस वीडियो में हम इस कुर्ती के लिए स्लीव्स का एक सुंदर सा Design बनाएंगे, जिसके लिए मैंने ये प्लेन फैब्रिक लिया है जो कुर्ती के कलर के साथ मैच कर रहा है और साथ ही मैंने ये कॉटन की वाइट कलर की Lace ली है। अब प्लेन फैब्रिक चार इंच चौड़ा है और इसे मैंने बीच में से फोल्ड कर लिया है और इसकी किनारे पर मैंने सिलाई लगा ली है। अब वाइट कलर की जो हमने Lace ली थी उसे हम इस तरह से इसकी किनारे पर रखेंगे और यहाँ पर सिल देंगे इस तरह। अब कुर्ती के कपड़े में से ही मैंने दो इंच चौड़ा प्रिंटेड फैब्रिक काट लिया है और इस पट्टी के साथ अब हम इस प्रिंटेड फैब्रिक को अटैच करेंगे इस तरह। जो सिलाई हमने Lace को अटैच करने के लिए लगाई थी बिल्कुल उसके ऊपर ही हम सिलाई लगाएंगे। अब हम एक्स्ट्रा कपड़े को काट देंगे और अब हम इसको सीधा करेंगे और यहाँ पर एक टॉप स्टिच लगा देंगे इस तरह। अब इस पट्टी की किनारी पर लगाने के लिए मैंने डबल एजिंग वाली ये Lace ली है। इस तरह से हम Lace को उल्टा करके प्रिंटेड फैब्रिक के ऊपर रखेंगे और इस तरह से इसकी किनारी पर सिलाई लगा देंगे। अब हम इसको इस तरह सीधा करके यहाँ पर एक टॉप स्टिच लगा देंगे। आप डबल एजिंग वाली Lace इससे थोड़ी चौड़ी भी ले सकते हैं। तो इस तरह से मैंने Lace को अच्छे से अटैच कर लिया और अब हमें फिर से एक प्लेन फैब्रिक लेना है। इस प्लेन फैब्रिक की चौड़ाई मैंने तकरीबन 2.5 इंच ली है और अब प्रिंटेड पट्टी को इस तरह से प्लेन फैब्रिक के ऊपर उल्टा करके रखेंगे और डबल एजिंग वाली Lace की किनारी पर हम फिर से सिलाई लगा देंगे। सिलाई लगाते हुए हमें Lace या कपड़े को बिल्कुल भी खींचना नहीं है। खींचने पर इसमें बल पड़ जाएंगे और बनने के बाद ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। अब इसको सीधा करके मैंने यहाँ पर फिर से एक और टॉप स्टिच लगा दिया है। अब प्रिंट अब प्रिंटेड फैब्रिक में से मैंने तीन इंच बाय तीन इंच का कपड़ा काटा है और कपड़ा मैंने इस तरह से काटा है कि ये जो प्रिंटेड सर्कल है ये बिल्कुल बीच में आए और इस तरह से फोल्ड करके मैंने एक ट्रायंगुलर शेप बना ली है। और अब हम इसकी किनारी पर सिलाई लगा देंगे। बिल्कुल इसी तरह से हम सभी ट्रायंगल्स को बनाकर तैयार कर लेंगे। और अब हम प्लेन पट्टी के ऊपर सभी ट्रायंगल्स को इस तरह से रखेंगे। ये देखिए, बिल्कुल साथ साथ हमें सभी ट्रायंगल्स को रखना है और इस तरह से सिलाई लगानी है।
ये देखिए, एक और सिलाई लगा देंगे और ट्रायंगल्स को अच्छे से अटैच करेंगे पट्टी के ऊपर। और अब स्लीव्स के आगे इस बॉर्डर को उल्टा करके रखेंगे और जो सिलाई हमने ट्रायंगल्स को अटैच करने के लिए लगाई थी बिल्कुल उसके ऊपर हम फिर से सिल देंगे इस तरह। अब यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े को काटेंगे और इसको सीधा कर देंगे और यहाँ पर एक टॉप स्टिच लगा देंगे। और अब हम इस बॉर्डर को बिल्कुल अच्छे से प्रेस कर देंगे। तो ये देखिए, इस तरह से बहुत ही सिंपल तरीके से बहुत ही सुंदर सा बॉर्डर का ये Design बन गया है। तो गाइज़ आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching. Bye bye.